हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल any exam में। गाइस, जो सीरीज़ हमने शुरू करी है PROFIT AND LOSS की, उसका ये FUNDAMENTAL TYPE 2 है, जो कि आपके सभी अपकमिंग एग्जाम जैसे HSSC का CET exam है, ssc हो गया, रेलवे हो गया, या कोई भी वनडे एग्जाम है, उसके लिए इंपॉर्टेंट है। बैंक एग्जाम हो गया, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सारा बेस है जो FUNDAMENTAL TYPES हम कर रहे हैं। उसके बाद हम टाइप वाइज क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो उम्मीद है आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही होगी। तो अभी हम इसके सेकंड FUNDAMENTAL TYPE पे चलते हैं और देखते हैं क्या क्वेश्चंस FUNDAMENTAL TYPE 2 में आपको जानने ज़रूरी हैं। तो उससे पहले हम छोटा सा कंसेप्ट क्लियर कर लेते हैं अपना, जो कि हमने कल किया था। जैसा कि हमने सीखा था कि कल जो सेलिंग प्राइस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है हमारे पास cost price multiply by 100 plus minus profit या फिर लॉस डिवाइडेड बाय 100। ये हमारे पास सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला होता है। Then हमने कॉस्ट प्राइस का फॉर्मूला सीखा था। कॉस्ट प्राइस का फॉर्मूला होता है सेलिंग प्राइस मल्टीप्लाई बाय 100 और 100 प्लस माइनस प्रॉफिट या लॉस ये डिनोमिनेटर में आ जाता है। ठीक है, ये कॉस्ट प्राइस का फॉर्मूला था हमारे पास। Then हमने सीखा था परसेंटेज, प्रॉफिट परसेंटेज का फॉर्मूला। प्रॉफिट परसेंटेज का जो हमने फॉर्मूला सीखा था वो सीखा था S P minus C P, यानी कि selling price minus cost price divided by, ये कैलकुलेट होता है सी पी पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो ये प्रॉफिट और लॉस परसेंटेज है वो कैलकुलेट किया जाता है सी पी पे कैलकुलेट किया जाता है। इसी तरह से हमने सीखा था लॉस परसेंटेज है, जो कि हमारा था C P minus S F P divided by C P multiply 100। ये हमारा लॉस परसेंटेज का फॉर्मूला था। और इसी तरह से हमने प्रॉफिट का फॉर्मूला सीखा था कि प्रॉफिट का फॉर्मूला होता है हमारे पास S P minus C P and loss का जो हमारे पास फॉर्मूला होता है वो होता है हमारे पास क्रय मूल्य यानी कि C P minus S P। ये कुछ बेसिक फॉर्मूले थे जो हमें पता होने चाहिए PROFIT AND LOSS chapter करने के लिए। तो यहाँ पर मेन चीज़ है जो अभी हम FUNDAMENTAL TYPE 2 में जो सीखेंगे वो सीखेंगे इसके बारे में कि जो हमारा प्रॉफिट जो कैलकुलेट होता है या लॉस जो हमारा कैलकुलेट होता है वो हमेशा हमारा कॉस्ट प्राइस यानी कि आपके क्रय मूल्य, क्रय मूल्य यानी कि जो आपकी खरीद है या फिर मैं कहूँ आपकी जेब से जो पैसा लग रहा है उस पर कैलकुलेट किया जाता है। आपने कितना जेब से लगाया है पैसा उसी पे कैलकुलेट होता है आपका प्रॉफिट परसेंट या फिर लॉस परसेंट। ये मेन चीज़ है यहाँ पर। हमने एक चीज़ और सीखी थी कि अगर कोई प्रॉफिट परसेंट हम देते हैं, मान लो हमारे पास है 25%, तो 25% हमारे पास फ्रैक्शन में होता है 1/4। तो हमने सीखा था कि जो नीचे वाली जो डिनोमिनेटर में चीज़ लिखी होती है वो सीपी होता है और ये उस पर प्रॉफिट है तो ये प्रॉफिट हो जाएगा, लॉस है तो ये लॉस हो जाएगा। ये हमने कल सीखा था। कल हमने FUNDAMENTAL TYPE 1 करी थी तो वहाँ हमने ये जाना था। तो ये जो सीपी है जो यहाँ पर आपको ये दिख रहा है, बाय डिफ़ॉल्ट जब आप इसे फ्रैक्शन पे कन्वर्ट करते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट जो डिनोमिनेटर में जो नंबर लिखा जाता है वो सीपी होता है बाय डिफ़ॉल्ट। जब तक क्वेश्चन में आपको स्पेशली ना कह दिया जाए कि आपका प्रॉफिट परसेंट या फिर लॉस परसेंट जो है वो एसपी पे कैलकुलेट हो रहा है, तब तक आपका जो ये बाय डिफ़ॉल्ट है ये क्या रहेगा, ये आपका सीपी रहेगा, नीचे वाला डिनोमिनेटर में जो भी लिखा गया।
फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको बोलूँ कि लॉस जो आपका वो ट्वेंटी परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट होता है हमारे पास वन बाय फाइव, तो जो डिनोमिनेटर में जो चीज़ नंबर लिखा गया है वो बाय डिफ़ॉल्ट सीपी रहेगा, और ऊपर अगर ये लॉस है यहाँ पर तो ये बाय डिफ़ॉल्ट क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। ठीक है, तो ये लॉस है, प्रॉफिट है, वो ऊपर का रिजल्ट है। नीचे वाली चीज़ हमेशा क्या रहेगी, वो सीपी रहेगी, कॉस्ट प्राइस, जब तक आपको क्वेश्चन में ना स्पेशल बोल दिया जाए कि आपने जो प्रॉफिट या लॉस कैलकुलेट करना है वो एसपी पे कैलकुलेट करना है। तो ये कुछ फंडामेंटल्स थे हमारे जो आपको पता होने चाहिए थे। अब इसी पे FUNDAMENTAL TYPE 2 है जो इस पे बेस है हमारा कि कब प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करना है। तो जैसे हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, an article is sold at a certain price, किसी प्राइस पे किसी आर्टिकल को बेचा गया तो उसे 25% का प्रॉफिट हुआ ऑन सेलिंग प्राइस। तो यहाँ पर ये मेन चीज़ है जो हमारे पास उसने साफ साफ हमें क्वेश्चन में बोल दिया है कि जो, जो भी प्रॉफिट हमारे पास हुआ है वो किस पे हुआ है, सेलिंग प्राइस पे हुआ है। 25% जो प्रॉफिट है हमारा वो आपके विक्रय मूल्य पर है, यानी कि सेलिंग प्राइस पर है। तो फाइंड द एक्चुअल प्रॉफिट, उसका वास्तव में जो प्रॉफिट परसेंटेज था वो हमें बताना है। तो सबसे पहली चीज़ तो हमें पता है कि जो प्रॉफिट है हमारा, प्रॉफिट हमारा दिया गया है 25%। तो अभी अभी हमने देखा कि 25% कितना होता है हमारे पास, वन बाय फोर होता है, और बाय डिफॉल्ट ये नीचे वाली चीज़ क्या होती है, सीपी। लेकिन इस क्वेश्चन में यहाँ पर बोल दिया गया है कि जो आपका ये प्रॉफिट था ये किस पे कैलकुलेट हो रखा है, सेलिंग प्राइस पे, इसने स्पेशली बोला गया है। तो ये नीचे वाली जो चीज़ है वो सेलिंग प्राइस यानी कि आपका विक्रय मूल्य हो जाएगा, और ये इसका रिजल्ट है। प्रॉफिट लिखा हुआ है तो प्लस वन, ये क्या हो जाएगा इसका प्रॉफिट। ठीक है, तो कैलकुलेट हम किस पे करेंगे अभी इसको, एसपी पे। ये सबसे मेन है जो हम यहाँ पर सीख रहे हैं। तो हमें पता है कि हमारा प्रॉफिट का जो फॉर्मूला होता है, प्रॉफिट का फॉर्मूला हमें सभी पता भी, हमने पीछे सीखा क्या होता है, सेलिंग प्राइस माइनस में कॉस्ट प्राइस, यही होता है, यानी कि विक्रय मूल्य माइनस में क्रय मूल्य। प्रॉफिट हमारे पास 1 है यहाँ पर, सेलिंग प्राइस हमारे पास 4 है, सीपी हम यहाँ से निकाल लें। तो यहाँ से हमारा जो क्रय मूल्य आएगा वो आएगा 4 माइनस में 1, यानी कि 3 यूनिट्स हमारा क्रय मूल्य आ जाएगा। अब हमें एक्चुअल जो प्रॉफिट उसे हुआ है, एक्चुअल किस पे होता है, एक्चुअल प्रॉफिट परसेंट होता है हमारे पास, किस पे कैलकुलेट किया जाता है ये, ये किया जाता है सीपी पे। तो प्रॉफिट परसेंट हमें पता है कि हमारा प्रॉफिट कितना हुआ है, एक, एक का हमारे पास प्रॉफिट है। एक्चुअल में किस पे कैलकुलेट करते हैं हम, नीचे क्या आता है, सीपी आता है, तो सीपी हमारे पास 3 आया है। तो 1 3 का कितना परसेंट है, तो वन बाई थ्री होता है हमारे पास thirty three one by three percent. ये होता है हमारे पास क्या एक्चुअल, यानी कि उसका जो एक्चुअल प्रॉफिट परसेंट था वो था thirty three one by three percent, लेकिन अगर उसने सेलिंग प्राइस पे कैलकुलेट किया है तो वो है आपका कितना, 25%। तो ये है आपका FUNDAMENTAL TYPE 2। इसी तरह का एक क्वेश्चन और देख लेते हैं ताकि आपको थोड़ा सा और प्रैक्टिस आपकी हो जाए। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दिया गया है कि an article is sold at a certain price, किसी आर्टिकल को किसी प्राइस पे बेचा गया और उसे लॉस होता है कितने का, 20% का ऑन सेलिंग प्राइस, यानी कि 20% का लॉस तो हुआ है लेकिन किस पे, सेलिंग प्राइस पे, यानी कि विक्रय मूल्य पे। तो उसका एक्चुअल लॉस परसेंट में क्या था, तो फिर से वही बात कि हमारे पास जो लॉस परसेंट है वो कितना दे रखा है, ट्वेंटी परसेंट हमें यहाँ पर दिया गया है। ट्वेंटी परसेंट की अगर वैल्यू की बात करें तो ये है हमारे पास वन बाय फाइव। ये इसने बोला है कि जो लॉस हुआ है वो सेलिंग प्राइस पे हुआ, तो ये सेलिंग प्राइस होगा और ये लॉस होगा, ठीक है ना, क्योंकि ये इसका रिजल्ट है तो ये लॉस होगा और लॉस है तो हम क्या लगा देंगे, माइनस। और हमें पता है यहाँ पर कि लॉस का जो हमारे पास फॉर्मूला होता है वो होता है क्रय मूल्य माइनस में विक्रय मूल्य। तो क्रय मूल्य हमारा पास कितना है, वन है। सेलिंग प्राइस, कॉस्ट प्राइस हमें निकालनी है, हमें पता नहीं है कि क्रय मूल्य, लेकिन सेलिंग प्राइस हमें पता है कितना है, फाइव है। तो यहाँ से हमारे पास क्रय मूल्य कितना आएगा, वन प्लस फाइव हो जाएगा, कितना हो जाएगा, सिक्स। तो क्रय मूल्य हमारे पास है, या फिर सीपी हम कहें कि कितना है, सिक्स है। हमारे पास एक्चुअल उसका लॉस परसेंट हमें फाइंड करना है, तो एक्चुअल जो लॉस परसेंट होगा वो कितना होगा हमारे पास, loss percent, actual loss percent loss कितना हुआ हमारे पास, एक का हमारे पास लॉस हुआ है। और ये लॉस जो कैलकुलेट हम कर रहे हैं ये किसने, किस पे कैलकुलेट कर रहे हैं, कॉस्ट प्राइस यानी कि सिक्स पे कैलकुलेट कर रहे हैं। एक्चुअल में कितना है, सीपी कितना है हमारे पास, सिक्स, तो एक सिक्स का वन सिक्स का कितना परसेंट है, तो जब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास आएगा sixteen two by three percent. तो ये था आपका FUNDAMENTAL TYPE 2, जो आपको जानना है कि जब तक क्वेश्चन में आपको ना कह दिया जाए कि आपका जो लॉस परसेंट है वो सेलिंग प्राइस पे है, तब तक बाय डिफॉल्ट जो डिनोमिनेटर में जो नंबर जाएगा वो बाय डिफॉल्ट आपका सीपी जाएगा। लेकिन अगर क्वेश्चन में स्पेशली बोल दिया जा रहा है कि सेलिंग प्राइस पे कैलकुलेट हुआ है लॉस या प्रॉफिट, तो नीचे वाली चीज़ आपकी सीपी एसपी बन जाएगी। तो ये कुछ दो FUNDAMENTAL TYPES के क्वेश्चन थे, ठीक है ना, ये FUNDAMENTAL TYPE हुए। अब कल से हम आपका फिर से एक जो है ये दो ही फंडामेंटल थे यहाँ पर, वैसे तो ये टाइप में से गिना जा सकता है, तो कल हम टाइप थ्री करेंगे, ठीक है ना। इस तरह से आपकी टाइप थ्री, टाइप फोर इस तरह से कवर होता जाएगा, तो और आपका ये PROFIT AND LOSS एक दिन कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरह से हमने और सीरीज़ भी कर रखी है, जैसे कंपाउंड इंटरेस्ट है, परसेंटेज है और रेशो एंड प्रपोर्शन है, तो इनको भी आप देख सकते हैं, ठीक है ना। टाइप वाइज हमने सब कुछ कवर किया हुआ है। तो ये था हमारे पास PROFIT AND LOSS का FUNDAMENTAL TYPE 2। कल टाइप थ्री में हम मिलते हैं, तो अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.